So Hello Everyone, आज हम इस वीडियो में South Indian Bank share के बारे में बात करेंगे जो share का price है, यहाँ पे 16.20 पैसे है और इस share में आज हमें जो है 1.82% तक के negative returns यहाँ पे देखने को मिले है आगे हम इस share के previous returns की बात करते हैं तो यहाँ पे 1 month में जो share है उसने हमें 5.19% तक के returns दिये है साथ ही अगर हम max में all time की यहाँ पे बात करते हैं तो all time में जो share है उससे हमें 1185.71% तक के हमें यहाँ पे जो share से है positive returns देखने को मिले हैं आगे हम इस share के delivery और volume की बात करते हैं तो जो share की volume है today की वो 2 करोड की है यानि इस share में आज के दिन जो है 2 करोड share trade हुए है यस्टरडे की भी 2 करोड की 1 week average की 4 करोड की और 1 month average की 3 करोड की यानि कि इस share में जो है 2 करोड से लेकर 4 करोड तक share trade हुए है और जो share की delivery है yesterday की वो 65 लाग की है 1 week average की 1 करोड की और 1 month average की 91 लाग की आगे हम इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल के बारे में भी बात करते हैं कि इस शेयर में आगे हमें जो है कैसा मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल सकता है तो यहाँ पे जो share है वो तो लगभख अपने resistance level के पास पहुँची किया है अगर जो share है कल उसमें हमें 1-2% तक का uptrend का move देखने को मिलता है तो हम देख सकते हैं कि जो share है वो यहाँ पे अपने resistance level को cross करते हुए तो से त्री मन्स तक जो share है वो यहाँ पे अपने तीसरे resistance level को हिट करते हुए हमें काफी बढ़िया यहाँ पे target देदेगा तो अगर आपके पास यह share है और आप इस share को यहाँ पे long term के perspective से अपने own risk में hold करके रखना चाते हैं तो आप इस share को यहाँ पे long term में अच्छे returns के लिए यहाँ पे hold कर सकते हैं